ओम शांति। यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम शांति।
ओम शांति। बाप दादा हम बच्चों से निस्वार्थ स्नेह करते हैं। हमें आप समान बनाने के लिए, हमारे पुरुषार्थ को तीव्र करने के लिए अनेक युक्तियां बताते हैं, इशारे देते हैं। आज दिनांक 14 march 2022 को बाप दादा ने अटेंशन खिंचवाया, समय प्रमाण उपराम और साक्षी दृष्टा बनो, जिसके लिए बाप दादा ने हम बच्चों को श्रीमत दी। सदा स्मृति रहे कि हम इस मृत्यु लोक में, सदा स्मृति रहे कि हम इस मृत्यु लोक के नहीं लेकिन अवतार हैं। सिर्फ यह छोटी सी बात याद रहे तो उपराम हो जाएंगे। अगर अपने को अवतार ना समझ गृहस्थी समझते हो तो गृहस्थी की गाड़ी कीचड़ में फंसी रहती है। गृहस्थी है ही बोझ की स्थिति और अवतार है बिल्कुल हल्का। वह फंसा हुआ है, वह बिल्कुल न्यारा है। अर्थात बाबा हम बच्चों को सदा ट्रस्टी बनकर रहने की श्रीमत दे रहे हैं। बाबा कह रहे हैं जो खुद को अवतार समझता है वो हल्का, फरिश्ते समान, न्यारा और प्यारा रहता है। उस पर ना तो कर्म का बोझ होता है, ना संबंध का बोझ होता है, ना किसी वस्तु में आकर्षण होता है। इसके अपोजिट हम देखें गृहस्थी, जैसा कि नाम से ही झलकता है, गृहस्थी अर्थात गृहस्थ व्यवहार में रहने वाला, गृहस्थ को संभालने वाला, जिम्मेवारी उठाने वाला। तो जो अपने को गृहस्थी समझते हैं उनके सर पर बोझ की टोकरी के साथ-साथ संबंधों के बंधन होते हैं, जो वे कर्म करते हैं कर्मों के बंधन होते हैं। इसके साथ-साथ हम देखते हैं गृहस्थ सारी जिम्मेवारी को अपने सर पर लेकर करता है और जो ट्रस्टी होता है वह सदा यही स्मृति में रहता है कि मैं मेहमान आत्मा हूँ, मैं पिता परमात्मा की संतान हूँ, उस पिता परमात्मा करावन हार के बताए हुए कार्य को निमित्त होकर कर रहा हूँ। करावन हार उस बाप की स्मृति रहती है तो हल्के फरिश्ते समान न्यारे और प्यारे सहज रहते हैं।
गृहस्थी सदा जिम्मेवारियों के बोझ तले दबा होता है, सदा कर्म के बंधनों में, संबंधों में, अनेक जाल में उलझा रहता है। तो न्यारा और प्यारा बनने की युक्ति बाबा बताते, सदा खुद को उपराम समझो, अवतरित आत्मा समझो कि मैं इस सृष्टि रंगमंच पर विश्व परिवर्तन अर्थ पिता परमात्मा द्वारा दिए गए कार्य को निमित्त होकर कर रही हूँ। मैं जैसी आई थी अब मुझे वापस वैसे ही जाना है, तो बार-बार इस देह से न्यारे रहने का अभ्यास कर खुद को ट्रस्टी समझना है। अच्छा, ओम शांति।